हेलो बच्चों BA Final Sociology की क्लास में आप सभी का स्वागत है। BA Final Sociology में हम सेकंड पेपर पढ़ रहे थे, ग्रामीण एवं नगरीय समाजशास्त्र। आज हम पढ़ेंगे हिंदू जजमानी व्यवस्था के बारे में। तो आइए बच्चों, हम पढ़ते हैं हिंदू जजमानी व्यवस्था के बारे में। हिंदू जजमानी प्रथा, हिंदू जजमानी व्यवस्था या Hindu Jajmani system. जजमानी व्यवस्था का संबंध हिंदुओं की जाति व्यवस्था के साथ ही मुख्य रूप से रहा है, इसीलिए इसे हिंदू जजमानी व्यवस्था के नाम से जाना जाता है। सबसे पहले विलियम वाइजर ने ग्रामीण भारत में जजमानी प्रथा का उल्लेख किया था। जजमानी प्रथा में गांव में प्रत्येक जाति समूह से अन्य जातियों के परिवारों के लिए कुछ विशेष निश्चित निश्चित सेवाओं की आशा की जाती है। कहने का मतलब यह है कि इस प्रथा के अंतर्गत गांव में प्रत्येक जाति समूह से अन्य जातियों के परिवारों के लिए कुछ विशेष प्रकार की और निश्चित सेवाओं की आशा की जाती है, जैसे कि खाती लकड़ी की चीज़ें बनाता है, नाई बाल काटता है, लुहार लोहे के औजार बनाता है, लेकिन वो अपनी सेवाएं सभी को प्रदान न करके केवल उन्हीं परिवारों को प्रदान करते हैं जिनमें उनके वंश परंपरा से संबंध चले आ रहे हैं। वंश परंपरा से क्या मतलब है? वंश परंपरा से यहाँ ये मतलब है कि उनके दादा या उनके पिता ने भी उन्हीं परिवारों की सेवा की होगी और उनका लड़का भी उनके लिए ही कार्य करता रहेगा और फिर उनके बच्चे भी आने वाले समय में उनके लिए ही, उन्हीं परिवारों के लिए ही कार्य करते रहेंगे। इस तरह व्यवसाय और सेवाएं जाति के आधार पर परंपरागत रूप से चलती रहती है। जजमानी प्रथा में जिस परिवार की सेवा की जाती है वह परिवार अथवा परिवार का मुखिया सेवा करने वाले का जजमान कहलाता है और सेवा प्रदान करने वाले व्यक्ति को काम करने वाला या कमीन कहलाता के कहते हैं। इन शब्दों का प्रयोग उत्तर पश्चिमी भारत में किया जाता है या उत्तर पश्चिमी भारत में दिखाई देता है। भारत के अन्य भागों में जहाँ जहाँ जजमानी प्रथा पाई जाती है, कमीन शब्द के दूसरे नाम भी प्रचलित है। जजमानी प्रथा में महाराष्ट्र, जजमानी प्रथा को महाराष्ट्र में बलूटे, तमिलनाडु में मिरासी और कर्नाटक में अद्दे कहते हैं। वाइजर ने जजमानी प्रथा की परिभाषा बताते हुए लिखा है कि इस प्रथा के अंतर्गत प्रत्येक जाति का कोई निश्चित कार्य पीढ़ी दर पीढ़ी चलता रहता है। इस कार्य पर उसका एकाधिकार होता है। इसमें एक जाति दूसरी जाति की आवश्यकताओं की पूर्ति करती है। कहने का मतलब बच्चों आपको समझ में आया कि जजमानी प्रथा क्या है। जजमानी प्रथा एक ऐसी प्रथा या एक ऐसा सिस्टम है जो भारतीय गाँवों में ज़्यादातर प्रचलित होता है और इसमें जातिगत व्यवसाय प्रचलित होते हैं। अनेक जातियों से अनेक परिवारों के द्वारा ये अपेक्षा की जाती है या कुछ जातियों के द्वारा कुछ जातियों से विशेष प्रकार की सेवाओं और कार्यों की आशा की जाती है और ये सेवाएँ वो जातियाँ केवल उन्हीं परिवारों को देते हैं जिनसे उनका वंश परंपरा से संबंध होता है या वंशों से, वंश परंपरा से संबंध चले आ रहे हों, यानी कि उन उन जातियों में दादा के समय से ही ऐसे काम करते चले आ रहे हो, यानी उनके दादा भी उस परिवार के लिए सेवा देते थे, फिर दादा के बाद में उनके पिता ने उनके परिवार के लिए सेवा दी और अब बच्चे भी उस परिवार के लिए सेवाएँ देते रहेंगे। तो जाति के आधार पर ये सेवाएँ दी जाती थी, जैसे नाई बाल काटता था, धोबी कपड़े धोता था, है ना, लुहार लोहे की चीज़ें बनाता था और खाती लकड़ी के सामान बनाता था। तो इस प्रकार से ये जजमानी सिस्टम भारतीय गाँव गाँवों में प्रचलित था।
अब है जजमानी प्रथा की विशेषता, ये सॉरी, जजमानी प्रथा की परिभाषा। जैसा कि बच्चों मैंने आपको अभी भी बताया था कि वाइजर के अनुसार इस प्रथा के अंतर्गत प्रत्येक जाति का कोई निश्चित कार्य पीढ़ी दर पीढ़ी चलता रहता है। इस कार्य पर उसका एक अधिकार होता है। इसमें एक जाति दूसरी जाति की आवश्यकताओं की पूर्ति करती है। श्री रेड्डी का कहना है कि जजमानी व्यवस्था में पुश्तैनी तौर पर एक जाति का सदस्य दूसरी जाति की अपनी सेवाएँ परंपरागत आधार पर प्रदान करता है। ये सेवा संबंध जो पुश्तैनी तौर पर शामिल होते हैं, जजमान कमीन संबंध कहलाते हैं। क्या संबंध कहलाते हैं? जजमान और कमीन संबंध। यानी जिसको सेवा दी जाती है, जो परिवार सेवा लेता है वो जजमान कहलाता है, और जो परिवार सेवा करता है वो कमीन कहलाता है या काम करने वाला कहलाता है। वेबस्टर शब्दकोश में लिखा है कि जजमान एक ऐसा व्यक्ति है जिसने कि धार्मिक सेवाओं के लिए ब्राह्मणों को किराए पर लिया है। इस तरह वह एक संरक्षक कार्यार्थी है है ना। जजमान शब्द संस्कृत के यजमान से लिया गया है, जिसका अर्थ यज्ञ करने वाले से था, लेकिन यह शब्द उन सभी के लिए प्रयुक्त होने लगा धीरे धीरे, तो कि सेवा के रूप में किसी से भी काम कराते थे, है ना, उन लोगों के लिए भी प्रयुक्त होने लगा ये शब्द, यज्ञ शब्द, जो सेवा के रूप में किसी से भी काम कराते थे। इस प्रकार से जजमानी प्रथा में पीढ़ी दर पीढ़ी एक जाति के द्वारा दूसरी जाति के परिवारों को सेवाएँ दे जाती थी, और वो जाति जो सेवा करने वाली होती है उसकी सेवा भी अन्य जाति कर सकती है, यानी वो भी किसी अन्य जाति का जजमान हो सकता है। जजमानी प्रथा में मुद्रा का विनिमय कम होता है, क्योंकि ये खुली बाजार अर्थव्यवस्था नहीं है और नई जजमान के कमीन के संबंध पूंजीवादी व्यवस्था की तरह सेवा योजकों एवं सेवाकारी की तरह होते हैं। जजमान अपने कमीन का समय समय पर नकद या अनाज में भुगतान करता है। कमीन को सेवा के बदले भोजन, वस्त्र, निवास स्थान तथा अन्य उपयोग में लेने के लिए वस्तुओं के लिए कच्चे माल की सुविधाएँ दी जाती है। ये सुविधाएँ ये इस व्यवस्था को सुदृढ़ और मज़बूत बनाती है। आज जबकि मुद्रा का उपयोग बहुत बढ़ गया है, फिर भी किसान अनाज में भुगतान करना अच्छी बात समझते हैं। वाइजर ने मैनपुरी ज़िले के करीमपुर गाँव का अध्ययन करके अपनी पुस्तक लिखी थी। तब वे भी वे, तब वे यह नहीं जानते थे कि यह जजमानी व्यवस्था इतनी व्यापक है। आस्कर लेविस ने रामपुर गाँव में इसका विस्तार से अध्ययन किया है। पूर्वी उत्तर प्रदेश, मालाबार और कोचीन के कुछ हिस्सों में, मैसूर ज़िले, तंजौर, हैदराबाद, गुजरात और पंजाब में हुए अनेक अध्ययनों से ये पता चला कि जजमानी प्रथा व्यापक है और उसमें स्थानीय आधार पर अंतर भी पाया जाता है। आज इतना ही। अब अगला टॉपिक अगली क्लास में। Thank you.